हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आपका होस्ट अर्मान और आप देख रहे हैं रस्लिंग पीडिया ने मिलकर रो टैक्टिम चैंपेंशिप भी जीती थी लेकिन दोस्तों उस समय ही फैंस को समझ आ गया था कि ड्रू मैकेंटार आगे जाकर वर्ल्ड चैंपियन बनने वाले हैं और दोस्तों इसलिए जब इन दोनों की टैक्टिम टूट गई तब फाइनली कुछ समय के बाद डवल वली चैंपेंशिप जीत ली वो भी तब 20 इंकार्नेट ब्रॉकले सा को हरा कर रिसल मीमिया 36 में और दोस्तों इसलिए आज डू मैकेंटार डूल जिगला से बहुत बड़े सुपरस्टार बन चुके हैं पर दोस्तों क्योंकि डूल जिगला डू मैकेंटार को डवल् WB Championship का मैच दे नहीं होगा और दोस्तों डू मेकेंटायर ने डॉल्फ जिगला का ये चैलेंग एक्सेप कर लिया है और इसलिए इन दोने का मैच सेट हो चुका है WB Championship मैच के लिए Extreme Rules 2020 के पिपरियू में और दोस्तों इस हफते के Monday Night Raw में डॉल्फ जिगला ने टीम अप किया था साशा बैंक्स के साथ और फेस किया था WWE Champion डू मेकेंटायर और Raw Women's Champion आसका को और डॉल्फ और साशा ने डू और आसका को मिक्स टैक्टीम मैच में हरा भी दिया और दोस्तों इसके बाद डॉल्फ जिगला ने इंटर्वियू देते वे बुला है कि उन्होंने इडू मेकेंटायर को साइकोपैट का नाम दिया है और क्योंकि उन्होंने इडू को सब को सिखा है इसलिए वो उन्हें Extreme Rules में अराम से हरा देंगे और दोस्तों डॉल्फ जिगला ने ये भी कहा कि डू मेकेंटायर जैसे मॉंस्टर डबलो अबली में आते जाते रहते हैं जो कि कुछ समय तक चमकते हैं फिर वो डबलो अबली से गायब भी हो जाते हैं लेकिन वो कल भी यही थे और वो आज भी यही है पर दोस्तों अगर इस मैच पे देखा जाए तो डू मेकेंटायर डॉल्फ जिगला से बहुत जादा स्ट्रॉंग नजर आ रहे हैं इसलिए इस मैच पे डू मेकेंटायर के जीतने के जादा चांसेज हैं लेकिन दोस्तों डॉल्फ के टैग टीम पार्टनर यानि की रॉबर्ट रूड मंडे नाइट रॉम में ड्राफ्ट हो चुके हैं तो वो भी इस मैच में इंटर्फेयर करके डॉल्फ जिगला को जितवाने की पूरी कोशिश करने वाले हैं लेकिन दोस्तों फिर भी मुझे नहीं लगता कि डॉल्फ जिगला डू मेकनटायर को हरा कर न्यू डबल वडी चैंपियन बन पाएंगे और इस मैच में डू मेकनटायर जीत कर उनका डबल वडी टाइटल रिटेन कर लेंगे वेसे दोस्तों अब आप भी कॉन्टस बताएं कि आपके हिसाब से एक्स्ट्रीम रूल्स 2020 में डू मेकनटायर और डॉल जिगला क्माच में को जीतेगा